नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, जीवन में मुश्किलें कभी बताकर नहीं आती हैं, ये तो बस बिना बताए ही आपके घर में दस्तक दे देती है। आपकी जिंदगी को उथल पुथल करने के लिए आपके घर में, आपके जीवन में, आपके भाग्य में बिना बुलाए मेहमान की तरह आपके जीवन में प्रवेश कर लेती है और आपके जीवन को पूरी तरह से अस्त व्यस्त कर देती है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में ऐसे बहुत से उपाय बताए गए हैं जिनका प्रयोग करते ही आप अपने जीवन की तमाम मुश्किलों से आजादी प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन ज्योतिष शास्त्र के उपाय धीरे-धीरे असर दिखाते हैं। वहीं अगर तंत्र शास्त्र की बात की जाए तो ये बहुत ही जल्द आपकी सभी मुश्किलों से, आपकी परेशानियों से आपको मुक्ति दिला सकते हैं। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको तंत्र शास्त्र का एक ऐसा छोटा सा उपाय बताएंगे, बहुत ही सरल सा उपाय बताएंगे जिसे करते वक्त आपसे कोई गलती होगी ही नहीं और आप इस उपाय को करते ही अपने जीवन की सभी मुश्किलों से मुक्ति पा लेंगे। दोस्तों, जब भी कोई व्यक्ति अपने जीवन में मुश्किलों से घिर जाता है तो केवल वही जानता है कि उसके ऊपर क्या बीत रही है। उसका एक एक दिन एक एक साल के बराबर गुजरने लगता है, उसका समय कांटे से भी नहीं कटता है। तो इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आप शीघ्र अतिशीघ्र अपनी सभी समस्याओं का अंत कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी आपकी समस्याओं का अंत हो और माता लक्ष्मी की कृपा और माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद सदैव आपके सिर पर बना रहे, तो बस एक बार कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिख दीजिए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अपने घर की रसोई में करने वाला एक ऐसा उपाय बताएंगे जिसे करने से कामयाबी को तो आप प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही अपने मुश्किलों भरे वक्त को भी आप जल्दी से अलविदा कह सकते हैं। दोस्तों, आपकी जो जीवन की खुशियों की चाबी है, दुर्भाग्य को दूर करने के साथ ही सौभाग्य को घर में लाने की जो चाबी है, वह आपके घर में जो रसोई घर है, जहां पर खाना पकता है प्रतिदिन, वहीं पर छुपी हुई है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे माता लक्ष्मी के द्वारा कही गई वे लाइनें, वे वाक्य, वे शब्द जिन्हें महिलाओं के लिए खास तौर पर बताया गया है। क्योंकि दोस्तों, महिलाओं को घर की लक्ष्मी कहा जाता है। अपने घर में ही लक्ष्मी को प्राप्त करने का मार्ग छुपा हुआ है। घर में महिलाएं जो होती हैं वे साक्षात मां लक्ष्मी का रूप होता है। इसीलिए महिलाओं को अपने घर की रसोई में अगर कुछ खास उपाय करती हैं तो आपके घर में माता लक्ष्मी के प्रवेश को कोई भी नहीं रोक सकता है। बस महिलाएं अपने घर की रसोई में उलटे तवे पर अगर एक लौंग को सेक करके रख देती हैं तो आप अपनी जिंदगी में कभी भी असफल नहीं होंगे। हर एक कार्य, हर एक मनोकामना पूर्ण होगी और साथ ही सभी प्रकार की टेंशन, दुर्भाग्य भी आपको सौभाग्य में बदल जाएगा। दोस्तों, इस उपाय को किसी भी दिन किया जा सकता है, लेकिन आपको किस प्रकार से करना है यह उपाय, आइए जानते हैं। बस इस उपाय को करने के लिए आप एक साबुत फूल वाली लौंग ले लें और इस फूल वाली लौंग पर थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लें। चाहे तो आप सरसों के तेल में डुबो करके भी इसे निकाल सकते हैं। और अब एक आप तवा ले लें जिस पर रोटियाँ सेकते हैं, उसे आप अपनी गैस पर उल्टा रख करके सेक लें, यानी कि गर्म कर लें। अब आप इस लौंग को उल्टे तवे पर रख करके सेक लें या फिर गर्म कर लें, या फिर आपको लगे कि चटक जैसा होने लगा है, आपको लगने लगेगा कि हाँ ये अब ये भुन चुकी है या फिर गर्म हो चुकी है, सिक चुकी है। जब आपकी लौंग थोड़ी ठंडी हो जाए तब आप इसे निकाल करके लाल या फिर पीले रंग के कपड़े में इसे बाँध करके अपने घर में पूजा का जो मंदिर है, जहाँ पर पूजा करते हैं अपने घर में मंदिर में, वहाँ पर आप किसी भी माता लक्ष्मी या भगवान विष्णु की तस्वीर के पीछे इसे छिपा करके रख दें। अपने घर के जो मुखिया जो धन कमाते हैं, जब भी किसी महत्वपूर्ण कार्य से जाएँ, तब आप इसे उनके साथ उनकी जेब में डाल करके रख दीजिए ताकि वे अपने सभी कामों में कामयाब हो सकें। साथ ही जब भी वे अपने घर में पैसा लेकर आए, पहली बार इस उपाय को करने के बाद जब भी पहली बार वे बाहर से पैसा लेकर के आए, चाहे वह महीने का आखिरी दिन सैलरी वाला दिन हो या फिर किसी बिज़नेस में किसी प्रकार से वह घर में पैसा लेकर आए, कमाकर पैसा लाए, तब उस पैसे के साथ इन दोनों लौंग को, इस एक लौंग को आपको अपने घर में तिजोरी में यानी कि धन रखने के स्थान पर आपको रख देना है। और जब जब वे किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए जाएँ, तब इस लौंग को रख दे दीजिए, अन्यथा बाकी के समय पर इसे अपने घर में जहाँ धन रखते हैं, कीमती सामान रखते हैं, आभूषण आदि रखते हैं, वहाँ पर छिपा करके ही रखें। दोस्तों, तंत्र क्रिया, इस प्रकार की तंत्र क्रिया करने के बाद ये लौंग केवल साधारण लौंग नहीं रह जाती है, बल्कि साक्षात माँ लक्ष्मी का रूप बन जाता है और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद सदैव आपके साथ होता है। जब जब आप किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए घर से बाहर निकलते हैं और इस लौंग को अपने साथ लेकर के जाते हैं, तो आप समझिए कि आप साक्षात माता लक्ष्मी के आशीर्वाद को, माता लक्ष्मी के एक रूप को अपने साथ लेकर जा रहे हैं, ताकि आपके जीवन में हर प्रकार की कामयाबी आपके कदम चूमे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी, जय बजरंगबली।